हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग। कैसे आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो शुरू करते हैं एक और क्लास। लास्ट क्लास में हमने क्षेत्रमिति का त्रिभुज सीखा था। एक दिन हमने त्रिभुज की थ्योरी सीखी थी, उसके बाद हमने त्रिभुज से रिलेटेड प्रश्न भी करवाए थे आपसे, जो जो क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। आज उससे एक स्टेप और आगे चलते हैं और आज हम सीखते हैं आयत। आयत से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते नहीं है, बट फिर भी आयत एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दो तीन क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार देखने के लिए मिलते हैं। बट सिलेबस में है तो हमें पढ़ना तो पड़ेगा, पेपर में आएगा नहीं आएगा ये नहीं बता सकते, बट सिलेबस में है इसलिए हमें ये कंप्लीट करना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं आज की क्लास में आयत। ठीक है, तो इस आयत के बारे में आपको क्या फैक्ट याद रखना है, दो ही चीज आपको याद रखना है। या तो आपको क्षेत्रफल पूछेगा, आयत से रिलेटेड प्रश्नों में आपसे क्षेत्रफल पूछा जा सकता है, और rectangle का जो एरिया निकाला जाता है ये सब बच्चे बच्चे को पता होता है, एल इंटू बी होता है, कोई भी निकाल सकता है। इसके अलावा rectangle, rectangle में, आयत में आपको परिमाप पूछा जा सकता है, पैरामीटर। और बच्चे बच्चे को पता होता है कि rectangle का जो परिमाप होता है वो होता है two L plus B. L plus B बोले तो लंबाई और चौड़ाई, ठीक है, length and breadth, length and breadth. इसके अलावा आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, बस कुछ नहीं, ठीक है। इसके अलावा जब भी हम rectangle को पढ़ते हैं तो rectangle को पढ़ते समय एक चीज बार-बार सामने आता है, और वो आता है पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस प्रमेय आपने सुना होगा, आपने पढ़ा होगा, बचपन में ही आपको सिखाया गया होगा। यह हमारे सिलेबस में हिस्सा नहीं है ऐसा स्पेसिफाई, बट जब हम rectangle को पढ़ते हैं, ट्रायंगल को पढ़ते हैं, तो पाइथागोरस प्रमेय बार-बार सामने आता है। ये हमें पता होना चाहिए कैसे इसको फाइंड आउट किया जाता है। तो मेरे दोस्तों, पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, जब कभी ऐसा फिगर आपके सामने बने, ये हो गया आधार जिसे आप बोलोगे बेस, ये हो गया हाइट जिसे आप बोलोगे हिंदी में लंब, और ये हाइपोटेनियस, पता नहीं क्या बोलते हैं अंग्रेजी में, वो मुझे आता नहीं है अंग्रेजी, आप लोगों को बताया है। हिंदी में हम लोग इसे बोलते हैं कर्ण। तीन भुजाएं होती है, तीन में से अगर दो भुजाएं आपको गिवन है तो आप तीसरी भुजा को आराम से निकाल सकते हैं। इन दोनों का स्क्वायर करके अगर जोड़ेंगे तो ये निकल के आता है कर्ण, ठीक है। तो ये क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। ये बातें आप सभी लोगों को, सभी दोस्तों को, सभी को पता होगी, ठीक है। सपोज दैट ये अगर तीन है और ये भुजा आपको चार दे रखी, तो ये आपको पता करनी होगी इसकी लंबाई कितनी होगी। एक ट्रायंगल आपके पास है, इसकी तीन दे रखा है, ये चार दे रखा है, ये आपसे पूछा है कितना होगा, कैसे पता लगाएंगे भाई? हमने क्या बोला, कर्ण का स्क्वायर क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर, आधार कितना है तीन, तीन का स्क्वायर नौ प्लस लंब का स्क्वायर, लंब कितना है चार, चार का स्क्वायर सोलह। तो कर्ण का स्क्वायर इक्वल टू नौ और सोलह होता है पच्चीस। तो कर्ण की जो वैल्यू आएगी, ये स्क्वायर जो है कैंसिल आउट होके यहाँ वर्गमूल बना देगा और अंडर रूट ट्वेंटी फाइव का जो आंसर आता है वो होता है पाँच। तो कर्ण के वैल्यू कितनी आ गई पाँच। तो तुम बोलोगे सर ये वाली भुजा होगी पाँच, ये वाली भुजा होगी पाँच। तो पाइथागोरस प्रमेय ये होता है। मैं इस पे इसलिए डिटेल में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि आप लोग इससे आगे क्लास देख भी नहीं रहोगे, देखोगे भी नहीं, क्योंकि आपको लगेगा कि ये तो क्या बेसिक सी बातें पढ़ा रहा है। तो पाइथागोरस प्रमेय हमने प्राइमरी स्कूल में सीख लिया था, ये तब सिखा दिया जाता है, पर ये आना चाहिए बच्चों को, ठीक है। किसी को फिर भी पाइथागोरस प्रमेय नहीं आती होगी तो एक क्लास ज़रूर पाइथागोरस प्रमेय की आप देख लीजिएगा, ये मैथ्स में बार बार काम आता रहेगा जब आप टू डी थ्री डी पढ़ोगे। तो इतने से ही आपका काम चल जाएगा आयत में ये, और बाकी आयत के जो प्रश्न बनेंगे आपको बहुत ज़्यादा फॉर्मूलों की नीड भी नहीं पड़ेगी। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। कुछ क्वेश्चन मैंने बोर्ड पे लिखे हैं, उन क्वेश्चनों को देखते हैं आप कर पाते कि नहीं कर पाते, और आयत की प्रैक्टिस हम शुरू करते हैं। आपको इससे आइडिया भी लग जाएगा कैसे कैसे प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, बनाने का प्रयास करेंगे, खुद से करने की कोशिश करेंगे और देखते हैं आप कर पाते हैं कि नहीं कर पाते, ठीक है। यदि किसी आयत की लंबाई व चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात चार है व उसका परिमाप 56 है तो क्षेत्रफल ज्ञात करो। इट मीन्स परिमाप दे रखा है, लंबाई चौड़ाई का अनुपात दे रखा है और क्षेत्रफल आपको बताना है। कैसे इस क्वेश्चन को किया जा सकता है उसको करने का प्रयास हम लोग करेंगे। देखो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात, लेंथ और ब्रीथ का जो आपको रेशियो दे रखा है वो दे रखा है थ्री और फोर। मैंने पूरी मैथ्स जब भी पढ़ाई होगी आपको, मैंने हमेशा आपको बताया है कि मेरे दोस्त कि रेशियो कभी भी एक्चुअल नंबर नहीं होता है, रेशियो किसी भी रियल नंबर को काट काट के काट काट के छोटा किया जाता है। मैं अगर बोलूँगा कि आपकी और मेरी आयु का अनुपात तीन अनुपात चार है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप तीन साल के और मैं चार साल का हूँ। आप तीस के हो सकते हैं, मैं चालीस का हो सकता हूँ। आप पंद्रह के हो सकते हैं, मैं बीस का हो सकता हूँ। काट फाट के रेशियो तीन और चार ही आएगा। तो मैं क्या करूँगा, इसको एज्यूम कर लूँगा कि ये होगी थ्री एक्स लेंथ, मतलब लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन, तो ये हो जाएगा चार एक्स। ठीक है, आप ये मत समझना लंबाई कम हो गई चौड़ाई ज़्यादा होगी, ठीक है, इसको बी और एल भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इट मीन्स rectangle ऐसा होगा और ये तीन होगा, ये चार ही होगा, ठीक है, ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। rectangle इसी को बोलते हैं कि आमने सामने की भुजाएं बराबर होगी, है ना। वो थोड़ा लिखने में आ गया एल इंटू बी, या इसको चार इंटू तीन लिखना चाहिए था, कोई दिक्कत ना समझे आप, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना। और उसका परिमाप 56 है। परिमाप का फॉर्मूला क्या होता है, two L plus B equal to fifty six दे रखा है, और एल प्लस बी को जोड़ेंगे टू, और एल प्लस बी को जोड़ूंगा तो कितना होगा, सात एक्स इक्वल टू फिफ्टी सिक्स। सात एक्स कहाँ से आया, एल और बी को जोड़ दिया मैंने, दो से इसको काट लो रे भाई, दो दूनी चार, एक बचेगा दो अट्ठे सोलह, सात से इसको भी काट दो तो ये हो जाएगा सात चौको अट्ठाईस। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है, चार। ये पॉइंट आपको याद रखना, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है, चार। ठीक है, हमको जो करना था हमने वही किया है। अब कोई एक rectangle था आपके पास, आपने कहा सर ये चार एक्स है, आपने कहा सर ये तीन एक्स है, एक्स की वैल्यू चार आई तो ये हो गया चार चौको सोलह, एक्स की वैल्यू तीन आई, सॉरी चार आई तो ये हो जाएगा चार तीन बारह। तो कोई rectangle है, लंबाई हो गई सोलह, चौड़ाई हो गई बारह, और क्षेत्रफल हमको निकालना है। क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी, तो सोलह इंटू बारह करोगे तो एक सौ बयानवे आपके पास आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर। अरे हमको क्षेत्रफल तो निकालना था मेरे दोस्त, क्षेत्रफल क्या होता है, एल इंटू बी। अब मैंने एल भी निकाल दिया सोलह, बी भी निकाल दिया बारह, इन दोनों की गुणा कर दी एक सौ बयानवे। कहाँ से निकला, यहाँ से x की वैल्यू निकाली, x की वैल्यू पुट करी, लंबाई चौड़ाई पता चल गई। और लंबाई चौड़ाई जी पता चल जाएगा तो उसके बाद तो बस लंबाई गुणा गया चौड़ाई इक्वल टू क्षेत्रफल होता है, दैट्स इट।
अगला क्वेश्चन ये आपकी स्क्रीन पे है, बनाने का प्रयास करेंगे। एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई के तीन बटे दो गुना है। यदि क्षेत्रफल 54 सेंटीमीटर हो, स्क्वायर हो, तो परिमाप बताओ। अब की बार आपको क्षेत्रफल दे रखा है और परिमाप आपको बता करना है। ठीक है सर, बहुत आसान क्वेश्चन है, आप लोगों ने बना भी दिया होगा ये क्वेश्चन, मुझे आपसे उम्मीद है। उसकी लंबाई चौड़ाई के तीन बटे दो गुना है, ये लेंथ है, ये ब्रीथ है। ब्रीथ हमें पता नहीं है, मान लो, और लेंथ क्या हो जाएगा तीन बटे दो एक्स। ये तो मैंने आपको अर्थमेटिक में भी सिखा रखा है, जिस दिन मैं आपको परसेंटेज सिखाया होगा कि दोस्तों कि एक ही आए, उससे ज़्यादा है, उतना कम है, उतना ज़्यादा है, तीन नंबर है, एक नंबर का इतना गुना वो है, उतना गुना वो है, तो वो नंबर को एज्यूम कर लीजिएगा जो सबसे छोटा नंबर होगा। छोटे नंबर को कुछ मान लो X A B C D Y Z one ten thousand, और उसके सापेक्ष में बड़े नंबर को कुछ ले लीजिएगा। तो चौड़ाई को मैंने एक्स एज्यूम किया और लंबाई चौड़ाई के बीच तीन बटे दो गुना थी, लंबाई चौड़ाई के तीन बटे दो गुना थी, तीन बटे दो गुना बोले तो एक्स को तीन बटे दो से गुणा कर दिया, ये निकल गई लंबाई। बस चौड़ाई और लंबाई तीन बटे दो गुना है तो क्या हो जाएगा x into three by two, यही तो हो जाएगा तीन बटे दो गुना, गुना मतलब गुना, और कुछ भी नहीं किया, जैसे बोला वैसे कर दिया। आफ्टर दैट बोलता है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल क्या होता है सर, लंबाई गुणा गया चौड़ाई। क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, लंबाई गुणा गया चौड़ाई, और लंबाई गुणा गया चौड़ाई मुझे दे रखा है 54 एग्जामिनर ने। लंबाई की जगह क्या लिखूंगा मैं, तीन बटे दो एक्स, इन दोनों की गुणा मल्टीप्लाई, चौड़ाई की जगह क्या लिखूंगा एक्स बराबर ये हो जाएगा 54, इतना ही तो लिखूंगा। तीन से इसको काटूंगा तो तीन एकम तीन, दो बचेगा, तीन अठे चौबीस, ये हो जाएगा x से x की मल्टीप्लाई होगी तो ये हो जाएगा x स्क्वायर, और ये जो दो अपॉन में है ये इसके साथ मल्टीप्लाई में जाएगा तो अठारह दूनी होता है छत्तीस। इतना तो सॉल्व करना आपको आता होगा। मेरे को पता है कि कोई बिल्कुल बिगनर होगा जिसको कुछ नहीं आता, जो पहली बार मैथ्स पढ़ रहा तो इतने में भी कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि मैं भी आर्ट्स मीडियम वाला हूँ, हिस्ट्री पॉलिटिकल मैंने भी पढ़ी है, वही वाला छात्र हूँ मैं भी, और मैंने भी मैथ्स नई नई सीखी है, थोड़ा बहुत कई बार मैं मिस्टेक भी कर देता हूँ, है ना। तो x into x x square होता है, जबकि x plus x two x होता है। तीन से ये कट गया अठारह बार, दो अपॉन में था, यहाँ जाके मल्टीप्लाई में हुआ, एक्स स्क्वायर बराबर छत्तीस, तो x की वैल्यू हो जाएगी, जब स्क्वायर को काटते हैं तो यहाँ रूट लगाते हैं, रूट छत्तीस, और रूट छत्तीस का मान क्या होगा छः, क्योंकि छः छः के क्या होता है छत्तीस, तो x की वैल्यू क्या आ गई है छत्तीस आ गई है। ओके सॉरी, x की वैल्यू क्या आ गई है छः। अब जो ये लंबाई और चौड़ाई था इनको अगर आप देखोगे कि लंबाई और चौड़ाई जो था आपके पास, चौड़ाई आपने x माना था तो ये तो क्या हो जाएगा 6। लंबाई आपने क्या माना था 6 इंटू दो बटे तीन, सॉरी छः इंटू तीन बटे, अरे आपने ये तो बोला था x की जगह तो क्या लिखना पड़ेगा 6 और इंटू तीन बटे दो, तो इंटू तीन बटे दो, दो से ये छः कट जाएगा, दो तीन छः, तो क्या हो गया तीन तीन नौ और चौड़ाई हो गई छः। तो लंबाई और चौड़ाई आपकी निकल गई 9 और 6। फिर आपको क्या निकालना था, परिमाप निकालना है। आपको क्या निकालना है, परिमाप। सर परिमाप का फॉर्मूला होता है टू एल प्लस बी, टू की जगह लिखेंगे टू और एल प्लस बी, इन दोनों को जोड़ेंगे तो नौ और छः कितना होता है पंद्रह, और पंद्रह दूनी क्या होता है तीस। तो आंसर क्या आ जाना चाहिए हमारा तीस, एंड तीस will be right answer. कौन सी बात समझ में नहीं आई? बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन है। लंबाई गुणा गया चौड़ाई टू एल प्लस बी, इतनी बातें आप सभी लोगों को आनी भी चाहिए, ठीक है। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन बोर्ड पे लिखा है, इसको बनाने का प्रयास करेंगे आप सभी लोग। तब तक हम पानी पीते हैं, आप बनाइएगा। एक आयताकार पार्क की माप 60 इंटू चालीस मीटर है, मतलब लंबाई 60 ही होगी, चौड़ाई 40 होगी, यही तो मतलब होता है। यदि उसके चारों तरफ 2 मीटर का रास्ता बनाया जाए तो रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात करो। ऐसे प्रश्नों को इंपॉर्टेंट करें और इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो। ऐसा क्वेश्चन आपको एसआई के पेपर में जरूर एक दिखेगा क्षेत्रमिति वाले टॉपिक में, जहां पे वो रास्ते का क्षेत्रफल पूछेगा, चाहे वर्ग में पूछे चाहे आयत में पूछे, बट पूछेगा जरूर। देखो ये एक सिंपल सी बात कह रहा है, इसको अगर मैं समझाने का प्रयास करूं आपको, जो भी बच्चा नया है या जो बेसिक से सीख रहा है, तो मेरे भाई मेरे दोस्त सीखो। एक आयताकार पार्क है, आयताकार पार्क इन द सेंस कोई एक रेक्टेंगुलर पार्क है, ये आपको दे रखा है 60 और ये आपको दे रखा है 40। यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये ये एक रेक्टेंगुलर पार्क है और इस पार्क के लिए बोल रखा है कि जो ये वाला एरिया है ये है 60 और जो ये वाला है ये है 40।
अब इसके बाहर से चारों तरफ दो मीटर का रास्ता बना रहे हैं, मतलब इसके बाहर से रास्ता बन रहा है, ये बाहर से इसका रास्ता बन रहा है ये, और इसका जो चौड़ाई है रास्ते की, ये जो आपको चौड़ाई बता रखी है, ये जो आपको चौड़ाई बता रखी है, ये बता रखी है दो मीटर की। ये जो रास्ता की चौड़ाई आपको बता रखी है, ये बता रखी है दो मीटर की। इतनी बात तो समझ में होगी यार, इतनी बात तो समझ में आनी चाहिए। साठ और चालीस कहां से लिखा, ये दे रखा उन्होंने एक rectangle, और इसके बाहर से दो मीटर का रास्ता बना रहे हैं, मैंने बाहर से दो मीटर का रास्ता बना दिया। अब एक बाहर भी आपको कहीं ना कहीं rectangle दिख रहा है, और आप देखो यहां से लेके यहां तक की जो लेंथ है वो कितनी थी, साठ। दोबारा से समझो सर, जो अंदर वाला rectangle है वो जब यहां तक साठ है तो ये भी कितना होगा, यहां से लेके यहां तक ये भी कितना होना चाहिए, साठ। और ये तुम क्या बोल रहे हो कितना है, दो मीटर का, तो जो ये वाली डिस्टेंस है ये भी कितनी होगी, दो मीटर। सर ये वाली जो डिस्टेंस है ये भी कितनी होगी, दो मीटर। तो जो बड़ा बाहर वाला rectangle है उसकी लेंथ कितनी हो गई, यहां से लेके यहां तक साठ और दो मीटर इधर और दो मीटर इधर लंबा हो गया, तो टोटल कितना हो गया ये चौसठ। कौन से वाले rectangle की मैं बात कर रहा हूं, फिर से ध्यान दें, मैं कौन से rectangle की बात कर रहा हूं, ये वाला जो बाहर वाला rectangle है। अगर आप इस बाहर वाले rectangle को देख पा रहे होंगे, ये वाला rectangle, तो इस बाहर वाले rectangle की लेंथ कितनी हो गई, सिक्सटी फोर। यहां से लेके यहां तक तो साठ था, दो मीटर इधर चौड़ा हुआ, दो मीटर इधर चौड़ा हुआ, तो चौसठ हो गया। ठीक है सर, इतनी बात समझ में आई है। अब हम जब वृत्त देखेंगे इसकी, तो यहां से लेके यहां तक अगर आप देखोगे तो ये कितना है, चालीस। यहां से लेके यहां तक अगर आप देखोगे तो ये कितना है, चालीस। अब जो ये वाली डिस्टेंस है ये भी दो मीटर की डिस्टेंस है, ये वाली डिस्टेंस भी दो मीटर की है, तो चालीस दो यहाँ पे बड़ा होगा, दो यहाँ पे बड़ा होगा, तो जो बाहर बड़ा वाला वृत्त, ओ, सर्कल हमारे पास बना, तो बाहर वाले जो वृत्त का वृत्त आया चालीस तो पहले से था, दो इधर बढ़ा, दो इधर बढ़ा, चालीस और चार, ये कितना हो गया, चवालीस। सर आप किसकी बात कर रहे हैं, समझ में नहीं आया, तो मैं इस वाली वृत्त की बात कर रहा हूं मेरे दोस्त, इस वाले वृत्त की। सर ये चवालीस कैसे हो गया, तो मेरे दोस्त चालीस तो पहले से ही था, यहां से लेके यहां तक, दो मीटर इधर बढ़ा, दो मीटर इधर बढ़ा, रास्ते के कारण तो कितना हो गया, चवालीस। अब बाहर वाले वृत्त में से अंदर वाला वृत्त अगर आप माइनस कर दो, बाहर वाले वृत्त में से अंदर वाला वृत्त अगर माइनस कर दो तो आपके पास ये रास्ता बच जाएगा, और यही रास्ते का क्षेत्रफल आपसे पूछा था। बस यही उसका लॉजिक है। समझाने का प्रयास मैंने किया था, समझे होंगे आप। बाहर वाला सर्कल, सॉरी, बाहर वाले आयत से अंदर वाले आयत का क्षेत्रफल माइनस कर दोगे तो बीच का रास्ते का क्षेत्रफल बच जाएगा। बाहर बड़ा वाला जो आयत है उसका क्षेत्रफल क्या होगा, लंबाई गुणा गया चौड़ाई, तो चौसठ मल्टीप्लाई चौवालीस, यही होगा, लंबाई गुणा गया चौड़ाई। और इसमें से आपको माइनस करना है वो वाला क्षेत्रफल जो अंदर वाले आयत का क्षेत्रफल है, साठ गुणा गया चालीस। बाहर वाले वृत्त से, सॉरी, बाहर वाले आयत से अंदर वाले आयत को, आयत को माइनस करोगे तो ये बीच का रास्ता हमारे पास बच जाएगा। और वही रास्ते का क्षेत्रफल हमसे पूछा गया था और कुछ नहीं पूछा गया। इन दोनों की तो मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी भाई, है ना। चवालीस का पाड़ा तो मुझे भी नहीं आता है, किसी को शॉर्ट कैलकुलेशन आती होगी तो वो कर देगा। चार चौको सोलह का छः हासिल लगो एक, चार छः चौबीस और एक पच्चीस, चार चौको सोलह का छः हासिल लगो एक, चार छः चौबीस और एक पच्चीस, तो छः, छः और पाँच ग्यारह का एक हासिल लगो एक, पाँच और एक छः और दो आठ, दो को दो, तो ये हो जाएगा टू एट वन सिक्स। इसमें से माइनस करना पड़ेगा, इनका मल्टीप्लाई छः चौको चौबीस जीरो जीरो, तो हमारा आंसर आ जाएगा सिक्स में से जीरो गया सिक्स, वन में से जीरो गया वन, एट में से फोर गया फोर, ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा रास्ते का क्षेत्रफल। कैसा कैसे किया, क्या क्या किया, यहाँ पे समझाने का प्रयास किया था, समझने का प्रयास करें। अंदर वाले वृत्त माइनस कर, अंदर वाला आयत बाहर वाले आयत से माइनस कर दिया, दैट्स इट. अगला, एक आयत 15, 25, 15 मीटर है, इसके मध्य से दो मीटर लंबवत रास्ता बनाया जाए तो रास्ते का क्षेत्रफल क्या होगा। सेम रास्ते वाला क्वेश्चन है, मगर ये रास्ता बनाया जो जा रहा है, ये रास्ता बनाया जा रहा है पार्क के बीचों बीच से या आयत के बीचों बीच से, तो इस वाले पॉइंट को आप याद करें, काफी अच्छा क्वेश्चन बनेगा। ये क्वेश्चन पिछले वाले क्वेश्चन से लिटिल बिट डिफरेंट है। और क्या डिफरेंट इस क्वेश्चन में, अब की बार जो आयत आपके पास है, इस आयत के बीचों बीच से लंबवत रास्ते बनाए जा रहे हैं, लाइक दिस. इस रेक्टेंगुलर पार्क के बीच से रास्ते बनाए जा रहे हैं और इस रास्ते का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है। ये जो रास्ता है, इस रास्ते का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है, इस रास्ते का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया। ठीक है, ये बात आपकी समझ में आई कि आपसे पूछा क्या जा रहा है एक्चुअल में, आयत के बीच में। आयत की लंबाई आपको 25 दे रखी है, आयत की चौड़ाई आपको 15 दे रखी है। अब हमको इस रास्ते का क्षेत्रफल निकालना है। रास्ते का क्षेत्रफल निकालने के लिए आपको रास्ते की चौड़ाई उसने दे रखी है 2 मीटर है, तो इसका मतलब जो ये वाली डिस्टेंस है, चौड़ाई जब 2 मीटर है तो ये वाली डिस्टेंस की चौड़ाई कितनी हो जाएगी, तो और यहां से लेके यहां तक कितनी लंबाई है सर? आप बोलोगे यहां से लेके यहां तक की लंबाई है 25, तो मतलब यहां से लेके यहां तक की लंबाई भी क्या हो जाएगी 25। तो इसके अंदर एक आयत आपको दिख रहा होगा ये वाला, जिसकी लंबाई तो हो गई 25 और चौड़ाई होगी 2 मीटर, तो 25 दूनी 50, इसका एरिया निकल गया 50। फिर हम दूसरे वाले आयत पे फोकस करें। एक आयत एक रेक्टेंगुलर शेप मुझे ये भी दिख रहा है सर। इसकी चौड़ाई की मैं बात करूं यहां से लेके यहां तक, तो इसकी चौड़ाई कितनी थी 15 मीटर, तो यहां से लेके यहां तक की जो चौड़ाई होगी 15 लंबाई, और जो ये वाला रास्ता है ये कितने मीटर का था 2 का, तो लंबाई अब की बार हो जाएगी 15, चौड़ाई तो 2 मीटर है, तो 15 दूनी कितना हो गया 30, तो दोनों को जोड़ दे तो कितना हो गया 80 सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा आंसर होना चाहिए था। रास्ते का क्षेत्रफल निकालना था, अरे लंबाई 25 चौड़ाई 2, तो 25 दूनी 50, ये 15 और चौड़ाई 2 तो 15 दूनी 30, निकल गया 80। बट अगर आप देख पाओगे एक चीज, अब वो क्या चीज है कि जो ये बीच वाला एरिया है ना, जो ये बीच वाला एरिया है ना, इस एरिया को हमने दो बार काउंट कर दिया, इस एरिया को हमने दो बार काउंट कर दिया है। जब इधर से गिना तो भी गिन दिया, इधर से गिना तो भी गिन दिया, और जब इसको दो बार काउंट कर दिया गया है तो इसको माइनस करना पड़ेगा। जो ये बीच में एक सर्कल बना, यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस भी दो, यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस भी दो, तो इसके अंदर एक छुटकू सा वर्ग बन गया है, एक छुटकू सा वर्ग बन गया है। और इस छुटकू से वर्ग का क्षेत्रफल, साइड इसकी दो है तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा दो का स्क्वायर बोले तो चार, और इसमें से हमको चार माइनस करना पड़ेगा, अस्सी में से चार गया छिहत्तर, और छिहत्तर will be answer. Problem ये होगा चार को क्यों माइनस किया, क्योंकि यहाँ पे इस गोले को दो बार काउंट कर लिया था, गोले का क्षेत्रफल निकाल के उसको माइनस कर दिया। हमको पता चल रहा था कि ये वाली डिस्टेंस दो है, ये वाली डिस्टेंस भी दो है, तो इसका मतलब ये एक सर्कल बन, ओ सॉरी वर्ग बन गया, स्क्वायर बन गया। और स्क्वायर का एरिया कैसे निकालते, ए स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर कितना होगा चार, तो मैंने चार माइनस कर दिया, आंसर आ गया छिहत्तर। देख लीजिएगा आप, अगर समझ में नहीं आएगा तो बेझिझक होके पूछिएगा। अगला क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करके इस क्वेश्चन को भी सीखेंगे, नोट करेंगे, समझ में नहीं आएगा तो पूछेंगे और बेझिझक होके पूछेगा। एज ए स्टूडेंट आपका अधिकार है पूछना, ठीक है। एक आयत आयत चार इंटू तीन मीटर का है, इसके फर्श पे आठ सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर में आपकी टाइल बिछानी है, तो टाइलों की संख्या बताओ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। टाइलों की संख्या बोले तो एन, एन बताना है हमें टाइलों की संख्या। इसके लिए आपको करना पड़ेगा कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल निकाल दो।
जितना बड़ा वो कमरा है जहाँ तुमको टाइल्स बिछानी है। और अपॉन में एक टाइल की माप लिख दो, एक टाइल का क्षेत्रफल कितना है, जो टाइल बिछानी है आपको कितने की बिछानी है, आठ और छह सेंटीमीटर की बिछानी है, तो वहाँ पे लिख देंगे अपॉन में टाइल का क्षेत्रफल, बस आपका आंसर आ जाएगा। कुल क्षेत्रफल कैसे निकलेगा सर? टोटल एक आयत है जो चार मीटर और तीन मीटर का है, जबकि टाइल सेंटीमीटर में दे रखा है और कमरे की माप चार मीटर और तीन मीटर में दे रखा है, और सेंटीमीटर में दे रखा है टाइल्स, तो मीटर को भी पहले सेंटीमीटर बनाना पड़ेगा, और मीटर को सेंटीमीटर बनाना तो बड़ा आसान है, चार मीटर बोले तो चार सौ सेंटीमीटर इंटू तीन मीटर बोले तो तीन सौ सेंटीमीटर, लंबाई गुणा गया चौड़ाई करके ही क्षेत्रफल निकलता है। देखो लंबाई गुणा गया चौड़ाई करके ही क्षेत्रफल निकलता है, ये कुल क्षेत्रफल है। अपॉन में एक ईंट का क्षेत्रफल या एक टाइल का क्षेत्रफल, और एक टाइल का क्षेत्रफल क्या है, आठ इंटू छह, तो आठ इंटू छह लिख देंगे, आठ इंटू छह, वही तो लिखा। टाइल का क्षेत्रफल लंबाई गुणा गया चौड़ाई आठ इंटू छह, आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा गया चौड़ाई चार सौ इंटू तीन सौ। सर चार सौ तीन सौ कहां से आया? क्योंकि वो मीटर था, मीटर को सेंटीमीटर बनाया तो चार सौ तीन सौ हो गया। आठ से काटोगे तो आठ पंजे चालीस पचास, छह से काटोगे तो छह पंजे तीस पचास, और पांच पंजे होता है पच्चीस, और दो जीरो का दो जीरो, तो पच्चीस सौ ईंटों की आवश्यकता होगी, ऑप्शन नंबर सी। कितना आसान सा क्वेश्चन है। जब भी ईंटों की संख्या निकालनी होगी तो मेरे दोस्तों क्या करना है, टोटल एरिया अपॉन का ईंट का एरिया या टाइल्स का एरिया, आपका आंसर निकल जाएगा बहुत आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक आयत की लंबाई में 20% की वृद्धि तथा चौड़ाई में 10% की कमी करने पर क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको करवा रहा हूं और बहुत छुटकू से लॉजिक से करवा रहा हूं कि आप आराम से सीख पाओ। ठीक है, ये लंबाई तो बढ़ा दे रहे हैं 20% और चौड़ाई को 10% कम कर दे रहे हैं। सर जब मैंने आपको प्रतिशत पढ़ाया था तो मैंने आपको यह भी पढ़ाया होगा 20% इक्वल टू होता है वन बाई फाइव, इतनी बातें पता होगी। 10% का इक्वल टू होता है वन बाई टेन, ये सबको पता है। rectangle का जो फॉर्मूला होता है क्षेत्रफल का वो होता है एल इंटू बी। लंबाई पहले कितनी थी? पांच थी। ये लेंथ की बात कर रहा था ना, और लेंथ, और ये ब्रीथ की बात कर रहा था। और ये भी पता है कि लेंथ इंक्रीज हुई है और ब्रीथ डिक्रीज हुई है। लेंथ 20% बढ़ी है और चौड़ाई ब्रीथ 10% कम हुई है। तो लेंथ पहले पांच थी, अब एक बढ़ गई, तो अब लेंथ कितनी हो गई होगी? छह।
एल के नीचे लिखा है मैंने, देखो लेंथ पहले पांच थी, अब एक बढ़ गई होगी तो उसके नीचे क्या लिखा है, छह, एक बढ़ के छह। चौड़ाई, चौड़ाई पहले कितनी थी, चौड़ाई पहले थी दस, चौड़ाई पहले थी दस, अब चौड़ाई एक कम हो गई, चौड़ाई एक पॉइंट कम हो गई, तो अब चौड़ाई कितनी हो गई होगी, दस में से एक कम हो गई तो कितनी हो गई, नौ। लंबाई पहले कितनी थी, पांच, और लंबाई एक बढ़ के अब कितनी हो गई, छह। चौड़ाई की बात करेंगे, चौड़ाई पहले कितनी थी, दस, और एक कम हो गई, अब चौड़ाई कितनी हो गई, नौ। लंबाई गुणा गया चौड़ाई करके क्षेत्रफल निकलता है, तो दस पंजे पचास पहले क्षेत्रफल आ रहा था, अब छह नंबर चौवन अब क्षेत्रफल आ रहा है, तो इंक्रीज हुआ है। पहले क्षेत्रफल पचास था, अब चौवन हो गया, तो बढ़ रहा है। कितना इंक्रीज हुआ मेरे दोस्त, तो सर चार इंक्रीज हुआ। कहां से इंक्रीज हुआ मेरे दोस्त, तो पचास से हुआ। ये मैं अर्थमेटिक पढ़ाते समय बता चुका हूं कि अपॉन में हमेशा वो वैल्यू आती है जिससे तुलना की जाती है, तो चार अपॉन पचास। और सर परसेंटेज बनाने के लिए क्या किया जाता है, मल्टीप्लाई हंड्रेड। पचास से कट जाएगा, पचास दूनी सौ, और ये हो जाएगा चार दूनी आठ, तो आठ परसेंट का इंक्रीजमेंट इफेक्ट पड़ेगा इस वाले rectangle पे। बहुत आसान तरीके से कराया। इसका एक फॉर्मूला भी होता है, A plus B plus minus A B upon hundred. ऐसे फॉर्मूले के चक्कर में आप ना पड़े, ये इससे आसानी तरीके से ये है और इसमें ना कोई कंफ्यूजन और ना कोई दिक्कत, आसानी से आप कर सकते हैं। इसमें माइनस प्लस में थोड़ा गड़बड़ हुई तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है, ये प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए चीज़ों को ध्यान रखें। चलो नेक्स्ट, यदि आयत की लंबाई पच्चीस प्रतिशत बढ़ाई जाए, चौड़ाई बीस प्रतिशत कम कर दी जाए, तो क्षेत्रफल पे क्या प्रभाव पड़ेगा? अभी तो आपको सिखाया था, इसको तो आप ऐसे कर देंगे, होमवर्क दे दें आपको, हम्म बताओ। इतुक ताणी चढ़ू ना, अगर इतुक भी नहीं आणू तो क्या बोल सकते हैं। लंबाई इंक्रीज हो रही है, चौड़ाई डिक्रीज हो रही है। लंबाई का परसेंटेज है पच्चीस परसेंटेज, चौड़ाई का परसेंटेज है बीस परसेंटेज। पच्चीस परसेंट बराबर होता है एक बटे चार और बीस परसेंटेज बराबर होता है एक बटे पाँच। हमने लिखा लेंथ इनटू ब्रीथ। लंबाई पहले चार थी और लंबाई अब एक बढ़ गई है तो लंबाई अब हो गई होगी पाँच, तो एल के नीचे लिख दिया पाँच। लंबाई पहले चार थी, एक बढ़ गई, अब हो गई पाँच, मल्टीप्लाई।
चौड़ाई पहले पांच थी, चौड़ाई पहले पांच थी, अब चौड़ाई एक घट गई है, माइनस चौड़ाई एक घट गई, यहाँ पे लिखा है चौड़ाई घट गई है, तो चौड़ाई अब पांच में से एक घट गई तो कितनी हो गई होगी, चार। क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है सर, लंबाई गुणा गया चौड़ाई, तो चार पंजे बीस और पांच चकू बीस, तो क्षेत्रफल पहले भी बीस था, क्षेत्रफल अभी भी बीस है, तो क्या इसके क्षेत्रफल पे कोई इफेक्ट पड़ा, तो हम चुनेंगे नो इफेक्ट, हम बोलेंगे जीरो इफेक्ट या जीरो प्रभाव पड़ा कोई, एज इट इज जैसे था एरिया अभी भी एरिया वही है, उसके एरिया पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा है। ओके, गॉट इट। अब ये समझ में आया होगा कितना प्यारा तरीका है और कितना आसान तरीके से हमने कर लिया। उम्मीद कर रहा हूँ आपकी भी समझ में आ रहा होगा, नहीं तो ये है आप बेझिझक होके उतारिए। कोई भी प्रॉब्लम होती है आप टेलीग्राम में मुझे मैसेज कर सकते हैं या आप मुझे आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। कॉल को अवॉइड, कॉल को अवॉइड किया गया, कॉल ना करें आप, है ना। परेशान हो गए फ़ोन उठा उठा परेशान, यार आप ज़िंदगी में भी अपना काम धंधा रहती, आप फ़ोन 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 तो बड़ी दिक्कत। अभी भी क्लास बनाते समय कॉल आते रहते तो ये थोड़ा अच्छा नहीं लगता मुझे पर्सनली भी, मेरा फ़ोन पे बात करने का कोई इंटरेस्ट नहीं है पर्सनली भी। आप मैसेज में भेज दीजिएगा, जैसे ही टाइम मिलेगा आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। अगला एंड लास्ट क्वेश्चन है ये आपके लिए। एक आयत की लंबाई व चौड़ाई का अंतर सत्रह है, उनके परिमाप एक सौ छह है, तो क्षेत्रफल बता, बता। अच्छा क्वेश्चन है, आप बना सकते हैं, जैसा उसने बोला है आप वैसा करिएगा, उससे ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है। जैसा एग्जामिनर बोलता है वैसा अगर आप करोगे तो इजी बन जाए। देखो लंबाई और चौड़ाई का अंतर सत्रह है, तो लंबाई माइनस चौड़ाई इक्वल टू सत्रह, अंतर सत्रह है तो भाई यही तो करूंगा, एल माइनस बी, लंबाई में से चौड़ाई घटाऊंगा तो सत्रह आना चाहिए, वही वो बोल रहा है पेपर वाला, मैं अपनी तरफ से नहीं करा। परिमाप बोल रहा है एक सौ छह है, परिमाप का मतलब क्या होता है, टू एल प्लस बी, यही परिमाप का फॉर्मूला होता है। पहले क्लास का स्टार्टिंग देख लीजिएगा, स्टार्टिंग में यही बताया था। तो two L plus B equal to ये आपको दे रखा है एक सौ छह, परिमाप दे रखा है एक सौ छह। अब परिमाप का फॉर्मूला होता है two L plus B, two से मैं कैंसिल आउट इसे करूंगा, दो पंजे दस और दो तीन छः। तो मेरे पास एक लॉजिक निकल के आ गया जो मैं आपको पहले भी सिखा चुका हूं अर्थमेटिक पढ़ाते समय। ऐसा नहीं है कि ये चीज़ें मैं आपको पढ़ाए नहीं हूँ, जब मैं कभी आपको अर्थमेटिक सिखाता था तब भी मैंने ये चीज़ें आपको सिखाई थी। आप देख पा रहे होंगे कि एक डाटा निकल के आया है L minus B equal to सत्रह, और L plus B equal to fifty three, यही तो निकल के आया है, इस दो से ये कट गया था। ठीक है, ये बात समझ में आई आपकी कि नहीं आई? उम्मीद करता हूँ आई होगी। अर्थमेटिक पढ़ाते समय बताया मैंने दोस्तों आपको, सिखाया भी है मैंने बाकायदा आपको कि माइनस प्लस कट जाएंगे, L और L जुड़ के ये टू एल हो जाएंगे, और सत्रह और तिरपन को अगर आप जोड़ोगे तो सात और तीन दस का शून्य, हासिल लगाओ एक, पाँच और एक छः और एक सात, कितना हो जाएगा सत्तर। दो से ये सत्तर भी कट जाएगा तो आंसर आएगा पैंतीस। L की वैल्यू हमारे पास निकल के आ गई है पैंतीस। ठीक है, L equal to thirty five आपने निकाल दिया। क्षेत्रफल निकालने के लिए तो L इंटू बी दोनों चाहिए, L आप निकाल चुके हो, B यहां से निकाल सकते हैं आप। L में से क्या घटाने पे सत्रह आए, L की वैल्यू तो पैंतीस है, पैंतीस माइनस बी इक्वल टू सत्रह, तो B की वैल्यू क्या हो जाएगी, पैंतीस माइनस सत्रह बराबर अठारह। यार L माइनस बी बराबर सत्रह है ना, और जब L पैंतीस है तो पैंतीस में से क्या घटाएंगे कि सत्रह हो जाएगा, तो पैंतीस में से अठारह घटा के एक सौ सत्रह आएगा, तो मतलब B कितना निकल गया आएगा अठारह। L इंटू बी लंबाई गुणा गया चौड़ाई से क्षेत्रफल निकलता है, लंबाई आपका सर पैंतीस आ गया है, चौड़ाई सर आपका अठारह आ गया है, और लंबाई गुणा गया चौड़ाई करोगे सर क्षेत्रफल निकल जाएगा। अठारह पंजे कितना होता है नब्बे, कैरी लगा नौ, अठारह कुम अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीन चौवन, दस चौंसठ, एक कम करो तिरसठ, तो मतलब तीन सौ छः सौ तीस will be right answer. कितना आसान तरीके से बता दिया बताओ, इतना मुश्किल क्वेश्चन था, इतना इजी कर दिया। जैसे आपको सिखाया गया है, अगर आप इन ट्रिक्स को, इन तौर तरीकों को फॉलो करोगे, एक बार दोबारा इन क्वेश्चनों को लगाओगे तो आपको कहीं पे भी दिक्कत नहीं होगी। मेरे को बहुत ज़्यादा मैथ्स नहीं आती मेरे दोस्तों, बट आपको ऐसा ही बनाने के लिए वो वो चीज़ कराऊंगा, वो वो फैक्ट, वो वो ट्रिक कराऊंगा जो सिलेबस में है और जो पेपर में एज इट इज़ आपको देखने के लिए मिलेंगे। आप भरोसा रखिएगा, प्रैक्टिस करिएगा। धन्यवाद। कोई गलती हुई होगी तो माफ़ करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।